नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको लड़का होने के ऐसे तीन लक्षण बताने वाला हूं। अगर आपकी pregnancy में इनमें से एक लक्षण भी आपको मिल जाए तो आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आप एक baby boy को कंसीव कर रही हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को स्किप ना करें और पूरा ज़रूर देखें। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक भी ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको उन तीन लक्षणों के बारे में जो महिला जब प्रेग्नेंट हो जाती है, उसकी pregnancy कंफर्म हो जाती है, तो उसके बाद उसके मन में और उसके परिवार वालों के मन में सिर्फ एक ही जिज्ञासा बनी रहती है कि जो उनका होने वाला बेबी है वो कौन है। जिन महिलाओं को पहले से लड़के होते हैं वो एक लड़की की चाहत रखते हैं और जिन महिलाओं को पहले से लड़कियां होती हैं वो एक लड़के की चाहत रखते हैं। दोस्तों, हम दोनों के लिए वीडियो बनाते हैं। मेरे दो चैनल हैं, एक प्रेगा ट्रिक्स, वहाँ पर आपको लड़की की बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी, और ये सेकंड चैनल है prega hub, इस पर आप लड़के की भी वीडियो बहुत देख सकती हो। हमारा कोई भी उद्देश्य नहीं है लड़का और लड़की में भेदभाव करने का, इसलिए दोस्तों आप भी भेदभाव ना करें, दोनों को समानता प्रदान करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बताते हैं आपको उन तीन लक्षणों के बारे में बिना कोई टाइम गवाए। दोस्तों, प्रेग्नेंट होने के बाद, pregnancy स्टार्ट होने के बाद जब आपका दूसरा तीसरा महीना निकल जाता है, उसके बाद अगर आप अपने चेहरे का ग्लो खोती जा रही हैं, यानी कि आपका चेहरा डार्क पड़ता जा रहा है, काला पड़ता जा रहा है और बदसूरत आप होती जा रही हैं, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि आप एक baby boy को कंसीव कर रही हैं। ऐसा बोला जाता है कि जब गर्भ में लड़का पल रहा होता है तो महिला की जो त्वचा होती है वो ब्लैक होने स्टार्ट कर देती है, फेस की जो त्वचा होती है वो ब्लैक होना स्टार्ट कर देती है और महिला के चेहरे का ग्लो है वो ख़त्म होता चला जाता है। और दोस्तों, जो दूसरा लक्षण होता है वो होता है आपके पेट पर, यानी कि pregnancy के दौरान आपके पेट का शेप आपको किस प्रकार दिखाई दे रहा है और आपको आपके बच्चे का भार किस तरफ महसूस हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आपकी pregnancy के दौरान आपके पेट का शेप आपको अंडाकार रूप में दिखाई दे रहा है और आपको आपके बच्चे का भार नीचे की तरफ, नाभि से नीचे अगर महसूस हो रहा है तो आप अंदाज़ा लगा लें आप एक baby boy को कंसीव कर रही हैं। और वहीं आपका पेट आपको फुटबॉल के समान दिखाई देता है और बच्चे का जो भार है वो नाभि से ऊपर महसूस होता है तो आप अंदाज़ा लगा लें कि आप एक बेबी गर्ल को कंसीव कर रही हैं। और दोस्तों जो तीसरा लक्षण होता है वो होता है अगर pregnancy के दौरान आपके चेहरे पर, आपके हाथ पैरों पर अनचाहे बाल आना स्टार्ट हो जाते हैं तो यह भी एक गर्भ में लड़का होने की निशानी मानी जाती है। तो दोस्तों इन तीन में से अगर आपको pregnancy में एक भी दिख जाए तो आप अंदाज़ा लगा लें कि आप एक baby boy को जन्म देने वाली हैं। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं ऐसी ही इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए thanks for watching.